जय हिंद साथियों, आपका अपने यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। साथियों, आगामी राष्ट्रीय मीन्स कम मेरिटशिप एग्जाम को लेकर राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल द्वारा परीक्षा में उपयोग होने वाली OMR sheet का फॉर्मेट जारी किया गया है। आज हम जानेंगे कि इस OMR sheet को परीक्षा में हम किस प्रकार से भरेंगे। आपको जो है इसी OMR sheet पर परीक्षा में उत्तर अंकित करने होंगे। जैसा कि आप जानते हैं, इस परीक्षा के दो भाग होते हैं। पहला भाग होता है मानसिक योग्यता का और जो दूसरा भाग होता है वह होता है शैक्षिक योग्यता का। तो आपको जो है परीक्षा में दो OMR sheet मिलेंगी, आपको दोनों को भरना है। तो इसको भरने से पहले हम कुछ निर्देश पढ़ लेते हैं कि इसको हमें किस प्रकार से भरना है। पहला निर्देश दिया गया है कि चौ चौखाने में लिखने के लिए नीले अथवा काले बाल पॉइंट पेन का उपयोग करें। अर्थात जो इस तरह के बॉक्स बने हुए हैं उनको भरने के लिए आपको नीले या काले केवल बाल पॉइंट पेन का उपयोग करना है। आपको जेल पेन का उपयोग बिल्कुल भी नहीं करना है, ना ही पेंसिल का उपयोग करना है। अगला निर्देश है कि गोले को पूरे पूर्ण रूप से काला करने के लिए नीले अथवा काले बाल पॉइंट पेन का उपयोग करें। अर्थात जो ये गोले दिए गए हैं इनको जो है आपको काले या नीले बाल पॉइंट पेन से ही गोला काला करना है। आगे दिया गया है कि इस OMR sheet को किसी प्रकार से मोड़ें नहीं या धब्बा ना लगाएं। इस OMR sheet उत्तर पत्रक पर किसी प्रकार का चिन्ह या धब्बा ना लगाएं। अगला निर्देश है OMR उत्तर पत्रक को किसी प्रकार से मोड़ें, फाड़ें अथवा स्टेपल ना करें। अर्थात आपको मोड़ना नहीं है, इस पर किसी प्रकार का चिन्ह नहीं लगाना है, आपको केवल काले अथवा नीले बाल पॉइंट पेन का उपयोग ही करना है। तो ये थे निर्देश। अब देखते हैं इसको हम किस प्रकार से भरेंगे। इसमें सबसे पहले लिखा हुआ है भाग एक, मानसिक योग्यता उत्तर पत्रक। इसमें दिया गया सबसे पहले परीक्षार्थी का नाम अर्थात नेम ऑफ कैंडिडेट। तो आपको अपना यहाँ पर नाम जो है कैपिटल लेटर में लिखना है। जैसे आपका नाम मोहन सिंह है तो आपको कैपिटल लेटर में M O H A N इस प्रकार से यहाँ पर लिख देना है। इसके बाद आपको जो है इस बार जो रोल नंबर है बारह अंक का जारी किया गया है, तो प्रत्येक खाने में एक एक रोल नंबर आपको लिखना है या रोल नंबर का अंक लिखना है। जैसे आपका रोल नंबर यहाँ दो है तो यहाँ दो लिखेंगे, यहाँ चार है यहाँ तो चार लिखेंगे, यहाँ तीन है, यहाँ जीरो है, यहाँ सात है, यहाँ आठ है, यहाँ मान लो छः है, फिर जीरो है, जीरो है, चार है, दो है, एक है। आपको ध्यान देना है कि रोल नंबर भरते समय अंक जो है खाने से बाहर ना जाए और एक अंक ही एक खाने में लिखना है। इसके बाद है परीक्षा का दिनांक। तो जैसा कि आप जानते हैं इस बार परीक्षा जो है एक दिसंबर को है, तो आपको इस प्रकार से यहाँ डेट भरना है, जीरो एक मंथ की जगह भरना है दिसंबर यानी कि बारहवां महीना, वर्ष दिया है 2024। तो इस प्रकार से आपको यहाँ जीरो एक बारह दो हज़ार चौबीस भर देना है। फिर इसके बाद है signature and seal of superintendent, अर्थात जो परीक्षा केंद्र प्रभारी हैं उसके यहाँ पर हस्ताक्षर होंगे, सील लगेगी, इससे आपको कोई मतलब नहीं है। और यहाँ पर जो परीक्षा केंद्र है सेंट्रल की सील लगेगी, इससे आपको कोई मतलब नहीं है। फिर इसके अगले भाग में आगे यहाँ लिखा हुआ है पर्यवेक्षक का प्रमाणीकरण। तो जो पर्यवेक्षक हैं, जो परीक्षा ड्यूटी दे रहे हैं टीचर्स, वो अपना नाम यहाँ पर लिखेंगे और यहाँ पर अपने हस्ताक्षर करेंगे। यहाँ से आपको मतलब नहीं है। यहाँ पर लिखा हुआ है परीक्षार्थी के हस्ताक्षर, तो यहाँ पर आपको अपने हस्ताक्षर करने हैं। अपने हस्ताक्षर ठीक उसी प्रकार से करने हैं जिस प्रकार से आपने फार्म भरते समय किए थे। इसके बाद जो है अब आता है अगला भाग, इसका दूसरा पार्ट। आगे पीछे दो हिस्सों में ये प्रिंट रहेगी ओ एम आर शीट। आगे भाग में इस तरह का प्रिंट रहेगा और पिछले भाग में इस तरह कुछ प्रिंट रहेगा, अर्थात इसका जो पेज क्रमांक दो है इस प्रकार से रहेगा। इसमें लिखा है भाग एक मानसिक योग्यता, इसमें भी कुछ चीज़ें भरनी है हमें। पहली बात है निःशक्तता का प्रकार, यानी कि जो दिव्यांगता किसी प्रकार की अगर आप में है, डिसेबिलिटी कुछ है तो यहाँ पर भरना है। अगर आप अस्थिबाधित हैं तो उसके सामने वाला गोला जो काला करेंगे। यदि आप श्रवण बाधित है, सुनाई नहीं देता है, तो आपको ये वाला गोला काला करना है। और अगर आप दृष्टि बाधित हैं, कुछ आँख आँख में समस्या है देखने में, तो इसको गोला काला करना है। अगर आपको इनमें से कुछ भी नहीं है, आप बिल्कुल स्वस्थ हैं, तो आपको जहाँ लागू नहीं लिखा है इसके सामने वाला गोला ये वाला काला कर देना है। इसके बाद है श्रेणी या कैटेगरी। तो इसमें जो है तीन कैटेगरी दी गई हैं। पहला दिया गया जनरल, दूसरा एससी अनुसूचित जाति और तीसरा दिया गया है अनुसूचित जनजाति। एमपी में जो है ओबीसी के लिए अलग से कैटेगरी का उल्लेख नहीं किया गया है, तो ओबीसी वालों को और समान वर्ग के बच्चों को जो है जनरल के सामने वाला गोला यहाँ काला करना है। इसको जो है आप गोला काला करेंगे। जो एससी बच्चे हैं या अनुसूचित जाति के बच्चे हैं, हरिजन बच्चे हैं, तो उनको एससी के सामने वाला गोला काला करना है। जो आदिवासी बच्चे हैं या एसटी वाले बच्चे हैं तो उनको ये वाला गोला काला करना है। इसके बाद दिया है परीक्षा का माध्यम। तो आप जिस परीक्षा के, आपकी परीक्षा का जो भी माध्यम है आपको भरना है। अगर आप हिंदी माध्यम के स्कूल में पढ़ रहे हैं तो आपको हिंदी के सामने वाला गोला काला करना है।
यदि आप जो हैं अंग्रेजी माध्यम के स्कूल में पढ़ रहे हैं तो आपको अंग्रेजी के सामने वाला गोला काला करना है। इसके बाद फिर इस पेज में भी आपको रोल नंबर भरना है। रोल नंबर में क्या है, मैंने आपको बतलाया, इसमें बारह अंक हैं, तो एक खाने में एक अंक आपको भरना है। जैसे यहाँ पहले खाने में हमने भर दिया, यहाँ भर दिया हमने दो, दो भरा, यहाँ चार भरा, यहाँ एक है मान लो, यहाँ जीरो है, यहाँ दो जीरो है, यहाँ मान लो तीन है। तो इस प्रकार से आपको भरना है। जैसे दो है तो इसके यहाँ जो है जीरो से लगा के या एक से लगा के जीरो तक के अंक यहाँ लिखे होते हैं। जैसे पहले ऊपर लिखा है एक, फिर दो, फिर तीन, इस प्रकार से यहाँ लिखे हुए हैं। आप देख पा रहे हैं कि पहले जीरो है, फिर हाँ सॉरी पहले एक है, फिर दो है, फिर तीन है, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, दस नहीं है, जीरो है। तो अगर आपका यहाँ पहला अंक दो आपने भरा है तो इसके सामने जो नीचे वाला है दो वाला गोला यहाँ आपको काला करना है। फिर अगर आपने यहाँ जीरो भरा है तो आपको सबसे नीचे वाला गोला यहाँ काला करना है। गोला आपको ठीक से काला करना है ताकि पूरी तरह से ढक जाए गोला, देखे नहीं कुछ भी हिस्सा है इसका। तो इस प्रकार से आपको रोल नंबर भरना है। इसके बाद है प्रश्न पत्र का क्रमांक। जो आपको पेपर मिलेगा उसके ऊपर प्रश्न पत्र का क्रमांक छपा होता है। अगर आपको समझ में नहीं आए तो आप जो टीचर ड्यूटी कर रहे हैं परीक्षा के दौरान उनसे आप पूछ सकते हैं। उस प्रश्न पत्र के क्रमांक में छः अंक होंगे। जैसे यहाँ मान लो लिखा है दो, यहाँ तीन, चार, जीरो, एक और पाँच। इस प्रकार से एक एक खाने में एक एक अंक भरना है। जैसे यहाँ दो भरा तो इसके नीचे वाला दो जहाँ लिखा हुआ है इसको गोला काला करना है, या तीन भरा तो तीन को गोला काला करना है, चाहे चार है तो चार का गोला काला करना है, जीरो है तो सबसे नीचे वाला गोला काला करना है, फिर एक है तो ऊपर वाला, फिर पाँच है तो यहाँ पाँच वाला। आपको ध्यान देना है गोला काला करने से पहले आपको हल्का सा चिन्ह लगा लेना है। जैसे यहाँ दो भरा है आपने तो दो में हल्का सा पॉइंट लगा लिया, बाद में इसको भर लिया। इसी प्रकार से सब में आप चिन्ह लगा लेना, इसके बाद उसको गोला काला करना है ताकि गलतियाँ ना हों। इसके बाद आगे लिखा है आंसर शीट या उत्तर शीट। आपको यहाँ पर प्रश्नों के उत्तर देने हैं। जैसा कि आपको पता है कि पेपर के दो भाग होते हैं, प्रत्येक भाग में नब्बे प्रश्न होते हैं, अर्थात जो मानसिक योग्यता का पेपर है उसमें नब्बे प्रश्न पूछे जाते हैं और आपको नब्बे मिनट का समय मिलता है और प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होता है, अर्थात कुल नब्बे अंक का पहला भाग होता है। इसी प्रकार से दूसरे भाग में नब्बे प्रश्न ही पूछे जाते हैं। तो जो मानसिक योग्यता का भाग है इसमें नब्बे क्वेश्चन होते हैं। तो इस प्रकार से OMR sheet में आपको एक से लगा के नब्बे तक के प्रश्नों के उत्तर देने हैं। जैसे मान लीजिए आपका पहला प्रश्न है, पहले प्रश्न का उत्तर आपका डी नंबर का सही है तो आपको डी वाला गोला ठीक से काला करना है।
अगर आपको मान लो जैसे पांचवा प्रश्न है, इसका बी नंबर का सही है तो बी नंबर वाला गोला आपको काला करना है। तो इसी प्रकार से आपको सभी प्रश्नों के उत्तर देने हैं। आपको ध्यान देना है कि पहले जो सरल प्रश्न है उनको करना है जो आपसे बन रहे हैं, इसके बाद जो हल्का सा कठिन उनको करना है और बाद में उन प्रश्नों को हल करना है जो आपसे बिल्कुल भी नहीं बन रहे हैं। आपको किसी प्रकार से प्रश्नों को छोड़ना नहीं है क्योंकि इसमें माइनस मार्किंग नहीं है, अर्थात ऋणात्मक मूल्यांकन का कोई प्रावधान नहीं है। तो आपको जो है सभी प्रश्नों के उत्तर देने हैं, भले आपसे बन रहे हों चाहे ना बन रहे हों। अब इसके बाद आता है भाग दो अर्थात शैक्षिक योग्यता का उत्तर पत्रक। जिस प्रकार से हमने मानसिक योग्यता का उत्तर उत्तर पत्रक भरा है, इसी प्रकार से इसको आपको भरना है। यहाँ परीक्षार्थी का नाम है तो आपको यहाँ कैपिटल लेटर में परीक्षार्थी का नाम भरना है जो आपके प्रवेश पत्र में लिखा हुआ हो। रोल नंबर है तो रोल नंबर आपको एक बॉक्स बने हुए हैं, इसमें एक एक रोल नंबर, एक एक खाने में एक एक अंक भरना है। इसके बाद जो परीक्षा का दिनांक है मैंने आपको बतलाया, इस बार बारह एक दिसंबर को परीक्षा है तो जीरो एक, यहाँ आपको जीरो एक भरना है। यहाँ मंथ है तो बारह इस तरह से भरना है अलग अलग खाने में। यहाँ दो हज़ार चौबीस है तो दो हज़ार चौबीस इस प्रकार से भरना है। इसके बाद जो है परीक्षार्थियों के यहाँ पर हस्ताक्षर करने हैं तो परीक्षार्थी यहाँ पर अपने हस्ताक्षर करेंगे अर्थात साइन करेंगे। साइन में ध्यान देना है, ठीक उसी प्रकार के हस्ताक्षर करना है जिस प्रकार से आपने फार्म भरते समय किए थे। आपके प्रवेश पत्र में भी साइन होंगे। और इसके बाद आपको यहाँ कुछ नहीं करना है। लिखा हुआ है कि उत्तर पत्रक के भाग दो पर जो है या पृष्ठ दो पर जो है आपको उत्तर देना है। तो लिखा हुआ है कि यहाँ गोला को काला करने का सही तरीका क्या है, तो बिल्कुल गोला जैसे ही ये बने हुए हैं तो उनको आपको इस प्रकार से डार्क गोला काला करना है कि दिखे नहीं बिल्कुल ही, जैसे कि यहाँ दिया गया है कि गोला काला करके बतलाया गया है। जो भाग दो है इसमें भी आपको उसी प्रकार से भरना है जैसे कि पहले मानसिक योग्यता के भाग में भरा था। यहाँ पर आपको निःशक्तता का प्रकार भरना है। अगर आप में लागू नहीं है यानी आप दिव्यांग नहीं तो आपको ये वाला गोला काला करना है। फिर यहाँ आपको कैटेगरी भरनी है। कैटेगरी आपको जैसे बतलाया कि ओबीसी वाले बच्चे और समान वर्ग के बच्चे जनरल के सामने गोला काला करेंगे। जो एससी बच्चे हैं या अनुसूचित जात वाले बच्चे हैं या हरिजन बच्चे हैं इसको काला, काला करेंगे एससी के सामने वाला गोला। जो आदिवासी बच्चे हैं तो एसटी के सामने वाला गोला काला करेंगे। आप परीक्षा में जिस माध्यम से बैठ रहे हैं तो आपको ये वाला परीक्षा का माध्यम वाला गोला काला करना है। अगर आप हिंदी माध्यम से परीक्षा दे रहे हैं तो हिंदी के सामने वाला गोला काला करेंगे। यदि आप अंग्रेजी से परीक्षा दे रहे हैं तो अंग्रेजी के सामने वाला गोला काला करेंगे। इसके बाद जो है आपको यहाँ आपको रोल नंबर भरना है। रोल नंबर ठीक से भरना है। अगर आपको रोल नंबर भरने में गलती हुई तो आपकी आपकी कॉपी चेक नहीं होगी। तो आपको ध्यान देना है कि रोल नंबर में किसी प्रकार की गलतियाँ ना हो। अगर आपके समझ में नहीं आता है तो जो टीचर्स वहाँ ड्यूटी में हैं उनसे आप सहयोग ले सकते हैं, उनसे आप पूछ सकते हैं। आपको किसी प्रकार की गलती नहीं करना है। अगर आपने गलती की तो आपकी कॉपी चेक नहीं होगी।
और यहाँ पर फिर आपको प्रश्न पत्र का क्रमांक भरना है, जो आपको आपने पहले भाग में भरा था वही क्रमांक आपको यहाँ पर भरा जाएगा, क्योंकि पेपर एक ही होता है और पेपर में दो भाग होते हैं। इसके बाद यहाँ ये आंसर शीट है, जैसे कि आपको बतलाया कि गोला काला करना है। जैसे हमारा तीसरा प्रश्न है, तीसरे का सी सही है तो सी नंबर का गोला आपको ठीक से काला करना है। आपको इस प्रकार से टिक वगैरह कुछ नहीं करना है। गोला आपको बतलाया कि जैसे गोला बिल्कुल ठीक इसी प्रकार से पूरा काला करना है, ऐसा नहीं करना है कि गोला है आधा आपने भर दिया वो आधा जो है खाली रह गया। तो इस प्रकार से आपको परीक्षा में उत्तर देने हैं और मुझे विश्वास है कि आपको OMR sheet भरना आ गया होगा। अगर आपको कोई समस्या है, समझ में नहीं आया तो आप हमें कमेंट कर पूछ सकते हैं। आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, अपने साथियों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आगे आने वाला अपडेट आपको समय से प्राप्त हो सके और आप जो हैं अपनी तैयारी को ठीक से करें और परीक्षा में आत्मविश्वास के साथ जाएं और इस सीट को अच्छे से भरें। भरने में कोई कठिनाई हो तो आप अपने टीचर से पूछ सकते हैं। धन्यवाद।